हलो दोस्तो प्लसपन के यूटुब के वीडियोज में आपका स्वागत है I hope की मेरे वीडियोज आपको पसंद आ रहे हैं दोस्तो मेरी चैनल के जो फॉलोवर्स है जादा तर 16 से लेकर 35 साल तक के जादा तर फॉलोवर्स है इसके अलावा कुछ छोटे बच्चे भी मुझे फॉलो करते है कुछ बुढ़े लोग भी मुझे फॉलो करते है मतलब ही होता है कि मैं education देने की जो कोशिश कर रहा हूँ वो सभी लोगों के तक पहुच रहा है दोस्तो मैं यही कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों को एक अच्छी दर से कुछ प्रॉपर नॉलेज दे पाओ इसके लिए मेरी चैनल में आपने देखा रहेगा कि मैं डिजाइनिंग रिलेटेड, इलेक्ट्रोनिक्स, इलेक्रिकल, अभी आगे पोग्रामिंग, एंड्रोइड, आडिनो डेलोप्मेंट कि किसी के लिए बाधा स्wahरूप बना रहे education, education का हक सभी को है सभी को education की जरुध है, और सभी को लेना जरुरी है, लेकिन कभी-कभी प्रॉपर guidance ना मिलने की वाज से वो लोग नहीं ले पाते, तो मेरी चैनल का मकसद है उन लोगों के साहिधा औरना दोस्तो ये मैं क्यों बता रहा हूँ क्योंकि मैं आज समझो चाइना वाले लोगों के मैं बात करूँ तो आज आप लोग जो कॉलेज में सीख रहे हैं electronics के अंदर या project वगर बनाते हैं वहाँ पे छोटे बच्चों लोगों को कोई ट्रेंड करे electronics के लिए उनको जो भी ऐसा जरूई नहीं के जबस सी electronics पढ़ाईए उनको जो फिल्ड में knowledge है उस फिल्ड में भैतर करने की कोशिच कीजिए आप मैं आज जो मैं आपको बताना जा रहा हूँ आज मेरे बच्चे के बारे में आपको बताना जा रहा हूँ एक वीडियो जो से खुद ने एक FM रेडियो बनाया है जो की वीशावल्ड की एक कीट है उसकी मदद से बनाया हुआ है लेकिन मैं ये कोशिच कर रहा हूँ कि हम लोग क्यों न छोटे बच्चे लोगों कोई एक छोटी सी चीज से हम लोग शुरुआत तो करें क्योंकि मैंने जो education gap देखा उसको fulfill करने के लिसे हमको जरूर अधाथ छोटे बच्चे से education अच्छी करनारे लोगी यहां चोटे बच्चे लोगों की education अच्छी करेगे तो जैसे ही हो बढ़े होगे तो education और मझबूत और अच्छी ताष़से हम लोग करवा सकते हैं तो दोस्तों आज का वीडियो ज़रूर देखिए, एंग तक देखिए, कि किस प्रकास से एक आसानी से एक छोटा बच्चा भी FM रेडियो बना सकता है, वो भी विशावल्ड की किट की मदद से, तो मैं यही चाहता हूँ कि आप लोग भी आपके बच्चे या आपके अडोस् सीटी बढ़े, क्योरा सीटी का मतलब है, उसको यह लगे कि नहीं यार, मुझे यह सीखना है, मुझे यह करना है, तो अगर बच्च्पन से वही चीज करेगे, तो सोचे आगे जाके कि इतने अच्छे मास्टर बन सकते हैं, भरवर है, तो आई होब कि यह जो वीडियो है आ बहुत-बहुत-बहुत-बहुत सीम्पल है, और केसे छोटे बचे लोगों को अगर मैं कॉंसेट बता दे तो अलेक्ट्रोनिक्स का, तो आराम से सीख सकते है, तो देखे और शेर जरूर कीजे वीडियो को, थैंक यू जो के अपने वीशावल्ड से लिए वा, राइट? ये वीशावल्ड से खरिगा है, और ये 1000 प्लस जोल्ट्रोनिक्स का एक सर्कित है, जिसके जरीए आप बनाने वाले हो FM राइट? तो इसके साथ में क्या-क्या चीजे मिल्या, FM बनाने के लिए हमको क्या-क्या चीजे चा ये वा, ये जो कैपसेटर की जो वैल्यू है वो 0.1 वा, राइट और ये है राइट, ये राइट कितने के वीशावल्ड का है, 5.1 क ऐका है, किलोोंस का है, साथी साथ दो बैटरिस का सेट है, जिसमें टोटल चार बैटरिस लगे हुई है, और साथी साथ ये कीट में अगर मैं दिखाऊ, तो ये किट के अंदर काफी सारे कंपोनेंट्स है, जैसे आपको नजर आ रहे है, इसमें से इतने कंपोनेंट्स उसने बाहर लिए और ये जो है बोड है, जिसके उपर इसको मांट करके FM रेडियो सार्किट बनाने वाले है, तो FM रेडियो बनाने के लिए य ये सेम तो सेम जो है, हमारे बुकलेट में दिया हुआ गया, उसी प्रगा से क्रीज जो है, इस्तमाल कर रहा है, अगर आपने जोई ट्रोनिक्स का लेवल 150 वाला प्लस का जो प्रोजेक्ट देखा रहेगा, उसके अंदर भी क्रिश्ट ने पूरा बताया हुआ है कि किस प्रकार से आप करोगे, और ये बिल्कुल आसान है क्योंकि ये स्नैप सर्कीट है, स्नैप सर्कीट का मतलब है कि यहां पे जैसे बेटन्स दिख रहे है, ये बेटन्स को खाली हो अंदर प्रेस करना है, ये देखें, वापिस क्रिश्ट दूसरी चीज लगा रहा हुआ ये यल्लो वाला जो है आइसी है राइट और वाइट वाला रिसीवर है, और ये रेट गलर का बाहर जो वाइट वाले पर है वह क्या चीज है, ये आम रहे देखा ये चीज आटेना है, ये बिखा दिया बजर, ये अल्मोस्त हमारी सर्किट कंप्लीट है राइट? कुछ रहने किया है, हो गया कंप्लीट, अभी चलिए उसको शुरू करके दिखते हैं, और कुछ ही ये दिखे, स्टेशन पकड़ना सुरू हो गया है, वाव, अवाज भी आपको रेडियो को सुना ही दे रहा है, और को चैनल तबाहिए, ये दिखे, अवाज सुना है कि ये वीडियो का, जो इससाब सी सिगनल पर आएगे है, वो इससाब रेडियो के ये एंटीना है, दुसरा चैनल भी हम लोग जहां से सिलेक्ट कर सकते हैं, जो सिंपल प्रेस करना है बटन, थोटा सा एंटीना घुमाईए, प्रेस करना है, जो स्टेशन में, अभी अटो मोड पर सेक्ट है, जो क्रीश कैसा लगा इस रोटेपना कर आपको, अगर आप लोगों कोई स्टाप की, छोटे बच्चे लोग ने इलेक्ट्रोनिक्स के लिए सीखने के लिए बहुत ही अच्छी कीट है, अगर आप लोगों कोई हजारो सरकीटा बना सकते दुझे, यह 1000 प्लस का सरकीट है, तो चले, नेक्स वीज़ा से आपको, थैंक यू क्रेश, थैंक यू